Welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में आज आपके लिए कॉलेज और School की गर्ल्स की belt wali salwar cutting और stitching आपको दिखाने लगे हैं। इस वीडियो में आप खुद रिव्यू देखेंगे कि किस तरह से हमने इस shalwar की कटिंग की है, उसकी belt बनाई है और उसको तैयार किया गया है। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि कोई भी आपसे चीज़ स्किप मत हो। हम Step by Step आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हमने अपनी shalwar जो है उसको आपने सीधा करके बिछाना है नाप के लिए। हमने पोंछे से इसकी पैमाइश स्टार्ट करनी है और जहाँ तक इसकी belt है वहाँ तक हमने इसकी पैमाइश लेनी है। हमारे पास थर्टी इंच इसकी लंबाई आई है और ऊपर वाली पैमाइश हमारे पास सेवन इंच है, लेकिन हम दो इंच का मार्जिन रख के इसको टेन इंच पे इसकी जो belt है वो कटिंग करेंगे। नेक्स्ट अब हमने इसकी एक दफ़ा फिर आप इसकी इस लंबाई नाप करें थर्टी इंच के। अब हमारे पास ये कपड़ा जिस पर हमने कटिंग करनी है, कपड़े को सीधा करें। करने वाली साइड जो है वो आपने पकड़नी है और सीधा करके इसको आप फोल्ड करके बिछाएंगे। ये हमने दो मीटर कपड़े की belt wali salwar तैयार करनी है। आप देखें किस तरह से हम इसको तैयार करेंगे और इसकी कटिंग भी करेंगे। कम कपड़े से belt wali salwar जो है वो इजी तैयार हो जाती है। अब एक्स्ट्रा कपड़ा जो है साइड पर हम इसको कट करेंगे। कपड़े को आप सेट करें और जिस तरह से हमने इसकी लंबाई अपनी shalwar के अकॉर्डिंग पैमाइश की थी थर्टी इंच, इसी तरह से हम इसकी थर्टी इंच पर एक छोटा सा कट निशान लगाएंगे। अब इसी तरह से इसको एक फोल्ड और करें। पहले दो फोल्ड थे, अब ये चार फोल्ड हो गए हैं। फोर फोल्ड आप अपनी साइड पर इसको करके रखें। कपड़े को सीधा करते जाएं ताकि इसमें किसी किस्म का झोल पैदा ना हो। ये एक्स्ट्रा पीस था, हमने कट कर दिया। अब जितनी हमने इसकी पैमाइश की थी थर्टी इंच, हम इसको कट कर देंगे। फोर पीस फोल्ड हुए हुए हैं। एक्स्ट्रा पीस हम हटा देंगे। अब नेक्स्ट जो है वो हम इस कपड़े की belt तैयार करेंगे। इसी तरह से हम इसको सीधा करके बिछाएंगे।
वीडियो कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको belt wali salwar जो है वो कंप्लीट stitching और कटिंग करना आप इज़ी इसमें सीख सकते हैं। चैनल का विज़िट करें, इसमें और भी ट्राउज़र कटिंग और शर्ट की कटिंग की आपको वीडियो मिल जाएंगी। अब हम ऊपर से इसकी आसन की पैमाइश कर रहे हैं। ये हमने सिर्फ सात इंच रखी है, टेन इंच हमारी ऊपर belt लगेगी तो ये टोटल हो जाएगी सतारह इंच की shalwar रेडी होगी। अब इसी तरह से हम अपने पोंचे की जो चौड़ाई है नीचे से हमने सात इंच रखी है। अब ऊपर से भी सेवन है और यहाँ से भी सेवन है, तिरछी लाइन ड्रा करके अब हम इसको कट कर देंगे। पोंचे से आसन तक की लाइन ड्रा करके हम इसको सिंपल ट्राउज़र की तरह कट कर देंगे। इस तरह से हम आपको फोल्ड करके दिखा रहे हैं। ऊपर वाले निशान तक हम इसको लेके जाएंगे, यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। हमारे पास छोटी सी सात इंच की आसन रेडी हुई है। टू पीस ऊपर है और टू पीस को हम खोल देंगे स्टिच करने के लिए। इसी तरह से अब हम इसको ये आपको उल्टा करके दिखाते हैं। ये इतनी सी छोटी सी इसकी आसन है, लेकिन जब ऊपर belt लगाएंगे तो ये तैयार आपको मिल जाएगी। अब हम ऊपर इसकी belt रेडी करते हैं। जिस हिस्से पर हमने इसको अटैच करना है, जो हमारा एक्स्ट्रा पीस हमारे पास आया था उस पीस को आप खोलें, खोल के उसकी पैमाइश करें। लंबाई हमें टेन इंच चाहिए थी, लेकिन हम इसको एक्स्ट्रा एक इंच का मार्जिन दे के ऊपर से हमने इसका नेफा बनाना है और नीचे से हम इसको stitching करने के लिए हम दस इंच से ग्यारह इंच रखेंगे, ताकि हम जो नेफे वाली जगह उस थोड़ी सी ज़रा एक्स्ट्रा मार्जिन दे के हम उसको सिलाई कर देंगे। अब हमने अब बच्चों की जो shalwar है उसको पैमाइश के साथ belt वाली जगह से हमने पैमाइश करनी है। आप अपने अकॉर्डिंग belt wali salwar देख लीजिएगा कि जिस तरह से उसकी पैमाइश है। इसी तरह से बड़ों की shalwar भी सी जाती है, बच्चों की भी इसी तरह से पैमाइश की जाती है। जितनी हमें belt चाहिए थी ऊपर को उसको हम कट कर लेंगे, पीस को अलहदा करेंगे।
belt वाला पीस हमारा कट चुका है। नेक्स्ट हम इसको दोनों पार्ट को अलहदा करेंगे। अलहदा करने के बाद जब हम इसकी stitching करेंगे तो ये एक घेरे की तरह हमारे पास रेडी हो जाएगा ऊपर को। belt तैयार होगी। अब नेक्स्ट जो है वो stitching का मरहला है। अब आपने इसको यहाँ से स्टिच करना है दोनों साइडों से। करने के बाद ये कुछ आप इस तरह से आप खोलेंगे तो इस, इसका जो घेर है वो रेडी हो जाएगा। जो shalwar हमने ट्राउज़र की तरह कट की है उसको भी आप देखें किस तरह से हम इसको स्टिच करेंगे। यहाँ से हम इसकी चोने स्टार्ट करेंगे। ये कुछ पैमाइश इस तरह से हम इसकी कंप्लीट करेंगे स्टिच करके। ये हम स्टिच कर लिया। अब हमने यहाँ से सेंटर से नेफा बनाया और सेंटर से स्टिच किया। ये जो आपको साइडों की सिलाइयाँ दिखाई थी ये हम स्टिच कर चुके हैं। इसको इस तरह से खोल के आप बिछा लें और नेक्स्ट आपको ट्राउज़र की तरह जो हमने stitching की है ये देखें, एक सिलाई इस तरफ और दूसरी सिलाई इस तरफ लगाई है। इस पार्ट को ऊपर वाले पार्ट के साथ हम ज्वाइन करेंगे। सिलाई वाला पार्ट जो है वो सिलाई वाली पार्ट के साथ ही स्टिच होगा। सेंटर वाला एरिया ये दोनों आपस में सेंटर तैयार होंगे। shalwar को भी इसी तरह से खोल के उसकी शक्ल दे देते हैं। ये देखिए इस तरह से इजी इसकी शक्ल नज़र आ रही है। ऊपर वाला पार्ट हम खोल के नीचे वाले पार्ट से अटैच करेंगे। इस तरह से फिर इसकी सेंटर में सारी चोनें रेडी होंगी और ऊपर वाला जो belt है वो इसके बराबर अकॉर्डिंग पूरी स्टिच हो जाएगी। अगर कुछ आपको समझ नहीं आ रही तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैसेज कर दें। नेक्स्ट वीडियो फिर आपके लिए कंप्लीट रेडी की जाएगी। यहाँ से हम इसको आपस में सेंटर वाले एरिया को स्टिच करेंगे और जैसे जैसे आप स्टिच करते जाएंगे आप ख़ुद देखेंगे कि ये आस्ता आस्ता गोल घेरे की तरह रेडी होता जाएगा। ये अब हमने रेडी कर लिया है। ये shalwar का फ्रंट पार्ट है। इस तरह से हमने इसकी चोन रेडी की है। हमने ज़रा चोनें गहराई में नहीं डाली, प्लेट वाली डाली हैं, पीछे सिर्फ दो चोन डाल दी हैं।
ताकि बच्चे जो हैं वो इजी इसका घेरा संभाल सके। हमने इसको ट्राउज़र की शक्ल देनी थी, इसलिए इसका घेरा भी कम रखा है, लेकिन ऊपर से हमने इसको belt तैयार कर दी है। नीचे से आप इसकी कुछ शक्ल देख सकते हैं। इस तरह से हमने पोंचे को फोल्ड करेंगे, ऐसे एक लाइन स्टिच करेंगे और यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से करते जाएंगे स्टिच तो आहिस्ता आहिस्ता नीचे वाले दूसरे वाले पोंचे तक आपकी सिलाई आ जाएगी। फिर इसी तरह इसको फोल्ड करें। आइए हम इसको स्टिच करके दिखाते हैं। ये हमने स्टिच कर लिया है। अब आप कंप्लीट रिव्यू इसका ट्राउज़र का या shalwar करें कह लें, आप इसको belt wali salwar कह लें या आप नीचे से इसको ट्राउज़र कह लें, कुछ भी आप जो इसको नाम देना चाहते हैं, क्योंकि इसमें हमने ट्राउज़र का भी ख्याल किया है। नीचे से शॉर्ट पोंचे की तरह रेडी किया, ऊपर से हमने इसकी belt तैयार की है और belt भी हमने जो ज़्यादा चोनों वाली नहीं तैयार की, बिल्कुल simple salwar की तरह कट पजामे की तरह थोड़ा सा इसको रखा गया है, ज़्यादा घेर नहीं बनाया। अगर आप ज़्यादा घेर रखना चाहते हैं तो जो चोनों वाला एरिया है वो थोड़ा सा पार्ट आप ज़्यादा घेर में कटिंग करेंगे। देखिए आप पूरा पूरी shalwar का रिव्यू देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। new व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि इस तरह की और वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। हमारी belt wali salwar रेडी है।